Question number two, which of the following are squares of even numbers? इनमें से कौन सा इवन नंबर का स्क्वायर है ये बताना है। तो पहला क्वेश्चन क्या है, 196। आप मुझे ये बताइए कि 196 इवन नंबर है या ऑड है? तो ये इवन नंबर है। तो स्क्वायर ऑफ इवन नंबर जो होता है वो इवन होता है। कैसे? इधर देखिए, आपको पता है कि वन का स्क्वायर वन, टू का फोर, थ्री का नाइन एंड सो ऑन। तो देखो ये टू इवन नंबर है, इसका स्क्वायर करा तो फोर आया, वो इवन है। फोर का स्क्वायर फोर एक इवन नंबर है, सिक्सटीन आया जो कि इवन नंबर है। सिक्स का स्क्वायर एक इवन नंबर है, इवन नंबर आया। ठीक है, तो आप ये समझ लो कि स्क्वायर अगर इवन नंबर का करोगे तो इवन आएगा, और अगर ऑड का करना होता तो, तो ऑड आता। तो यहाँ पर बस आपको क्या करना है, ये पहचानना है कि 196 जो है वो इवन है या ऑड है। तो मुझे दिखाई दे रहा है ये इवन नंबर है, इसने पूछा भी है कि कौन सा इवन है, तो आप कहोगे 196 is a square of even number. ठीक है, सेकंड वाला देखो 441, तो 441 जो है वो एक ऑड नंबर है क्योंकि यूनिट प्लेस पर वन आया, तो हम कहेंगे कि 441 is not a square of even number. ठीक है, ये नहीं होगा क्योंकि ये ऑड नंबर है। थर्ड देखिए 900, तो 900 इवन है या ऑड? तो ये एक इवन नंबर है, तो आप कहोगे कि 900 is a square of even number. Fourth part 625 जो कि एक ऑड नंबर है, इसलिए लिखोगे इज नॉट अ स्क्वायर, ये स्क्वायर नहीं है किसका, इवन नंबर का। ठीक है, इसके बाद फिफ्थ पार्ट 324, तो 324 एक इवन नंबर है, इसलिए is a square of even number. I hope आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।